नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। राजधानी दिल्ली में arvind kejriwal सरकार की शिक्षा मॉडल की पोल लगातार खुल रही है और हाल ही में 27 अगस्त को arvind kejriwal ने राजधानी दिल्ली में पहले सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया और इसी के साथ साथ kejriwal ने बड़े-बड़े दावे किए और कहा कि दिल्ली के गरीब से गरीब परिवार के बच्चे भी अब सेना में अधिकारी बनकर देश की सेवा कर सकते हैं। ये school state of art facility से युक्त है। जो बड़े-बड़े स्कूलों में भी फैसिलिटी नहीं होती है वो इन स्कूलों में फैसिलिटी है, जहां बच्चों को पढ़ाई के साथ-साथ एनडीए की 4 साल की तैयारी भी कराई जाएगी। बच्चों की शिक्षा पूरी तरह फ्री है ताकि यहां गरीब और अमीर के बीच कोई भेदभाव ना हो सके। यहां 80 से 90 फीसदी बच्चे सरकारी स्कूल से आए हैं। ये बड़ा दावा kejriwal की ओर से किया गया और इस तरह से 27 अगस्त को ये दिल्ली के झरोदा कला गांव है, जहां Shaheed Bhagat Singh arm forces preparatory school का उद्घाटन kejriwal ने किया। लेकिन इसको लेकर अब कई चौंकाने वाले खुलासे सामने आए हैं कि किस तरह से इस स्कूल को तैयार करने में भी घोटाला किया गया। विजय पटेल नाम के जो एक शख्स हैं, जो कि ओनली फैक्ट इंडिया के फाउंडर हैं, उनकी तरफ से सिलसिलेवार ढंग से लगभग 10 ट्वीट किए गए हैं, जिसमें उन्होंने दिल्ली के पहले सैनिक स्कूल की पोल खोली है और साथ ही kejriwal सरकार को भी बेनकाब किया है। किस तरह से आ, दिल्ली के शिक्षा मंत्री Manish Sisodia ने दरअसल दिल्ली में aam aadmi party की जो कार्यकर्ता हैं, जो कि aam aadmi party की कोर ग्रुप की सदस्य भी रह चुकी हैं, और किस तरह से उनके साथ मिलकर इस पूरे स्कूल में घोटाला किया गया है, ये बड़ा खुलासा उनकी तरफ से किया गया है। आपको बता दें, उन्होंने एक शख्स का वीडियो भी शेयर किया है। अमित खरखरी नाम के शख्स ने ये वीडियो दिल्ली के उसी सैनिक स्कूल के बाहर बनाया है, जिसको लेकर arvind kejriwal सरकार पर तमाम आरोप लग रहे हैं। और इस वीडियो में बाकायदा तमाम डॉक्यूमेंट्स के जरिए अमित खरखरी ने ये बताया है कि किस तरह से arvind kejriwal जो दिल्ली में पहले सैनिक स्कूल को लेकर वाहवाही लूट रहे हैं, उन्होंने दरअसल इस पूरे स्कूल को बनाने में ही लूट की है। आ, उन्होंने एक सिरीशा राव नाम की एक महिला का जिक्र किया है, जो कि aam aadmi party की कार्यकर्ता हैं और aam aadmi party की कोर ग्रुप के वो बेहद नजदीक भी रह चुकी हैं और ये aam aadmi party की स्टार कैंपेनर भी 2019 में रही हैं। हरियाणा में aam aadmi party के लिए लोकसभा चुनाव में उन्होंने कैंपेन किया है। arvind kejriwal और Manish Sisodia ने उन्हें ये जिम्मेदारी दी थी कि वो एजुकेशन डिपार्टमेंट को किस तरह से लूटें। ये दावा अमित खरकरी ने अपनी वीडियो में किया है और उन्होंने ये खुलासा किया है कि सिरीशा राव इसकी योजना बनाती हैं कि किस तरह से दिल्ली के एजुकेशन सिस्टम को लूटा जाए और दिल्ली के सभी स्कूल का वो दौरा करती हैं, जिसमें वो, जो दिल्ली के झरोदा कला गांव है वहां जो स्कूल है वहां पहुंचती हैं और वो स्कूल जो है वो उन्हें इस मुफीद लगता है कि इसे सैनिक स्कूल बनाया जा सकता है, क्योंकि वहां चौदह एकड़ की जमीन है और बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर इस स्कूल का था। जिसके बाद वो बारह जून को ये विजिट करती हैं, जिसकी जानकारी वो तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी साझा करती हैं और उसके बाद Manish Sisodia तक यानी शिक्षा मंत्री तक ये जानकारी पहुंचती है कि दिल्ली का जो झरोदा कला में स्कूल है उसे हम सैनिक स्कूल के रूप में तैयार कर सकते हैं। और इसके बाद arvind kejriwal और Manish Sisodia योजना बनाकर सैनिक स्कूल की घोषणा करते हैं, जिसके बाद सिरीशा राव को ये जिम्मेदारी दी जाती है कि एक फर्जी कंपनी वो बनाएं जिसके जरिए ये लूट मचाई जा सके। इस तरीके का दावा अमित खरखरी ने अपनी इस वीडियो में किया है। तमाम ऐसे ट्वीट, तमाम ऐसे पोस्ट सोशल मीडिया पर ये बताने के लिए काफी हैं कि किस तरीके से एक योजनाबद्ध तरीके से ये तमाम चीजें की गई हैं। और एक aam aadmi party की कार्यकर्ता हैं सिरीशा राव, जिन्होंने पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को एक नई कंपनी बनाई और ये सिर्फ डेढ़ से दो महीने पुरानी कंपनी थी। आपको बता दें, पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को सिरीशा राव ने ये कंपनी बनाई और डेढ़ से दो महीने इस कंपनी का एक्सपीरियंस था, यानी कोई एक्सपीरियंस इस कंपनी के पास नहीं था और ना ही आर्म फोर्सेस के मद्देनजर कोई तैयारी ऐसी इस कंपनी ने पहले कराई थी। तो ऐसे में इस कंपनी को ये जिम्मा दिया गया कि वो दरअसल इस सैनिक स्कूल को तैयार करें। सवाल यही उठ रहा है कि आखिर किस बिहाफ पर इस कंपनी को ये टेंडर दिया गया, आर्मी के नाम पर ये किस तरह की लूट की गई है, ये केजरीवाल से अब सवाल पूछा जा रहा है। और साथ ही दिल्ली के जो उपराज्यपाल हैं वीके सक्सेना, उनसे जांच की मांग इस पूरे मामले में की जा रही है और ये कहा जा रहा है कि जो भी आरोपी है उसे सजा दी जाए। तो अमित खरकरी ने ये वीडियो बनाया है, तमाम ऐसे ट्वीट, तमाम ऐसे पोस्ट उन्होंने बाकायदा दस्तावेजों में दिखाए हैं जो ये साफ इशारा कर रहे हैं कि दिल्ली का पहला सैनिक स्कूल जिसको लेकर केजरीवाल लगातार वाहवाही लूट रहे हैं, उसमें भी लूटपाट की गई है। किस तरह से दिल्ली के एजुकेशन डिपार्टमेंट को लूटा गया है, ये कहीं ना कहीं दस्तावेज है जो गवाही दे रहे हैं। लेकिन इस पूरे खुलासे के बाद अब सिरीशा राव ने अपना सोशल मीडिया अकाउंट भी प्राइवेट कर लिया है, जिसका स्क्रीनशॉट जो है वो विजय पटेल ने अपने Twitter हैंडल पर शेयर किया है। उन्होंने जो सिलसिलेवार ढंग से ट्वीट किए हैं उसमें अब बताया है कि दरअसल दिल्ली के शिक्षा मॉडल जिसको लेकर हाल ही में arvind kejriwal और सिसोदिया बड़े-बड़े दावे कर रहे थे, अब उसमें एक और बड़ा घोटाला हुआ है। उन्होंने समझाया है कि किस तरह से ये घोटाला किया गया है। उन्होंने बाकायदा सिरीशा राव की तस्वीर जो है Manish Sisodia के साथ वो शेयर की है। ये तस्वीर जो है ये 10 फरवरी 2021 की है, जब उन्होंने Manish Sisodia से मुलाकात की थी और ठीक एक महीने बाद यानी 9 मार्च 2021 को सिसोदिया ने दिल्ली में पहले सैनिक स्कूल की घोषणा की। इसके बाद उनकी तरफ से एक और ट्वीट किया गया है जिसमें बताया गया है कि 15 जुलाई को सिरीशा राव जो है वो एक बार फिर सिसोदिया से मुलाकात करती हैं और अक्टूबर में सिरीशा राव ने सैनिक स्कूल के बारे में एक ऐसा पोस्ट किया जैसे कि वो पहले से ही जानती थी कि उन्हें ही ये ठेका मिलने वाला है, कि टेंडर मिलने वाला है। इस तरह का उनका पोस्ट है जो कि आ, एक स्क्रीनशॉट के साथ आ, शेयर किया गया है। और साथ ही उन्होंने एक और ट्वीट किया है जिसपे बताया है कि नवंबर में सिरीशा राव ने एक कंपनी साइकोरियन एजुकेशन प्राइवेट लिमिटेड बनाई और उन्हें aam aadmi party के पहले सैनिक स्कूल को संभालने का टेंडर मिला। और इस तरह से उसके बाद के अमित खरकरी का वीडियो सामने आया, सोशल मीडिया पर पोस्ट किया गया उनकी तरफ से बाकायदा, और जिसके बाद उन्होंने अपना Twitter अकाउंट जो है वो पूरी तरीके से लॉक कर लिया है। तो सवाल यही है कि क्या इस पूरे मामले में भी घोटाला किया गया है? क्या दिल्ली के पहले सैनिक स्कूल बनाने का दावा करने वाले केजरीवाल इस तरह से एजुकेशन डिपार्टमेंट को ही लूट रहे हैं? क्या अपने ही आदमियों का इस्तेमाल करते हुए इस तरीके से ये घोटाला किया गया है? अब ये जांच का विषय है और लगातार अब BJP भी इस पूरे मामले में जांच की मांग कर रही है। अमित मालवीय जो कि BJP IT cell के प्रमुख हैं, उनका बयान सामने आया है। उन्होंने लिखा है कि दिल्ली में एक सैनिक स्कूल की स्थापना की घोषणा करने के aam aadmi party के फैसले पर यह बड़ा खुलासा हुआ है। फैसले के कारण क्या हुआ, क्या विचार थे, शिक्षाविदों या स्कूल को चलाने का कोई अनुभव नहीं रखने वाले जो कंपनी है उसे ठेका क्यों दिया गया, क्या ये सिसोदिया का संरक्षण नेटवर्क काम कर रहा है, ये बड़ा सवाल है। और जिस महिला का नाम सामने आ रहा है सिरीशा राव वो दरअसल aam aadmi party के लिए प्रचार भी कर चुकी हैं। तमाम ऐसी वीडियो सामने आई हैं जिसमें उन्होंने आतिशी के लिए राजधानी दिल्ली में चुनाव प्रचार किया है। सिसोदिया के साथ तमाम फोटोज सामने आई हैं। तो इस तरीके के खुलासे लगातार हो रहे हैं और अब सवाल यही है कि arvind kejriwal जो ये कह रहे थे कि अब गरीब से गरीब परिवार के बच्चे भी सेना में अधिकारी बनकर देश की सेवा कर सकते हैं, इस तरीके के दावे वो कर रहे हैं, लेकिन सवाल है कि क्या आर्म फोर्सेस के नाम पर अब केजरीवाल देश में इस तरह से एजुकेशन सिस्टम को लूटने का काम करेंगे? ये सवाल लगातार बना हुआ है, जिसको लेकर अब एलजी से जांच की मांग की जा रही है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।